नमस्कार दोस्तों, मैं रोहित NauKRi ZONE में आपका मैं एक बार फिर से हार्दिक अभिनंदन करता हूं। आपके लिए आज मैं कंप्यूटर से जुड़े कुछ एमसीक्यू लाया हूं, जो आने वाले आपके JSSC का जो पंचायत सचिव का एग्ज़ाम है उसमें आपको काफ़ी मदद मिलेगी। और मैं बता दूं कि यह आपका सिलसिला जो है लगातार चलता ही रहेगा। और साथ ही साथ मैं आपके हिंदी जो आरोह भाग टू और वितान भाग टू है उसका भी एमसीक्यू करवा रहा हूं। हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में आपके पतंग और आपका आत्म परिचय दिन जल्दी जल्दी ढलता है एमसीक्यू पोस्ट कर दिया गया है। अगला आपका कविता के बहाने जल्द ही पोस्ट किया जाएगा। आप इंतज़ार कीजिए, हमसे जुड़े रहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल बटन को दबाएं नोटिफिकेशन पाने के लिए। और दोस्तों एक और चीज़ बोलना चाहता हूँ कि आप लोग लाइक नहीं करते हैं। यदि एक सौ लोग देखता है तो उसमें से एक या दो ही लोग लाइक करते हैं, बाकी लोग लाइक नहीं करते हैं। प्लीज़ दोस्तों आप लोग लाइक ज़रूर कीजिए। आपके एक लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलता है कि मैं सही काम कर रहा हूँ। तो प्लीज़ प्लीज़ दोस्तों आप लोग लाइक करना ना भूलें दोस्तों। ठीक है दोस्तों, एक और चीज़ आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि प्लीज़ एक बार ऑनलाइन आप पूरे वीडियो को पूरा देखिए दोस्तों, उसके बाद ही डाउनलोड कीजिए। डाउनलोड करने के लिए एक मना नहीं है, यहाँ पर वीडियो आपके लिए ही रखा हुआ है, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन दोस्तों प्लीज़ एक बार ऑनलाइन पूरा वीडियो आप ज़रूर शुरू से अंत तक देख ले, उसके बाद ही प्लीज़ डाउनलोड कीजिए दोस्तों। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आपका, ये आपका पार्ट वन है, पार्ट टू, पार्ट थ्री, इस तरह करके हमारा सिलसिला चलता रहेगा। आपका पहला क्वेश्चन है जो है वह है आपका ए एल यू का पूरा नाम क्या है। आपके यहाँ चार ऑप्शन दिए गए हैं और इसका जो राइट आंसर है यदि आपको पता है तो आप टेस्ट भी देख सक देख सकते हैं। एक पेन पेपर लीजिए और इसमें आपके क्वेश्चन नंबर से आप अपने आंसर बताते जाइए। मैं आपको आंसर बताते जाऊंगा, आप टिक करते जाइए और आप हमें बताएं कि आपका कितना सही हुआ है दोस्तों। तो आपका पहला है ए एल यू का पूरा नाम क्या है। तो ए एल यू का जो पूरा नाम है दोस्तों वह है आपका ए अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट। यदि दोस्तों आपको ज़्यादा समय चाहिए तो हमारे वीडियो को आप पॉज करके भी समय ले सकते हैं। इसके बाद है अगला क्वेश्चन आपका कि कंप्यूटर का जो है दिमाग, कंप्यूटर का जो दिमाग है वो आपको किसे कहा जाता है। और आपके ऑप्शंस देखिए, यहाँ पर मैंने पांच दी ऑप्शंस दिए हैं और इसका जो राइट आंसर है वह है आपका ए सी पी यू यानी सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट को कंप्यूटर का आपका माइंड यानी दिमाग कहा जाता है। इसके बाद है आपका अगला है कि कंप्यूटर जो है आपका कंप्यूटर प्रोसेस द्वारा इंफॉर्मेशन में परिवर्तित किया जाता है। तो क्या इंफॉर्मेशन में परिवर्तित किया जाता है कंप्यूटर प्रोसेस के द्वारा? तो वह है आपका जो डी, जो आपका डाटा है ये जो आपका डाटा है, ये डी डाटा, ये आपका परिवर्तित किया जाता है आपका इंफॉर्मेशन में। इसके बाद है आपका सीपीयू का वह भाग जो सभी कंप्यूटर कंपोनेंट्स की गतिविधियों को कोऑर्डिनेट करता है वह क्या कहलाता है? आपके जो अब राइट आंसर है वह है आपका सी, कंट्रोल यूनिट कहलाता है दोस्तों। सीपीयू का वह भाग जो सभी कंपोनेंट्स की गतिविधियों को कंट्रोल करता है यानी कोऑर्डिनेट करता है, वह होता है आपका कंट्रोल यूनिट। इसके बाद है आपका अगला है, किसी बाहरी स्रोत से आपका किसी बाहरी स्रोत से आती है और कंप्यूटर सॉफ्टवेयर में फीड की जाती है, इस सूचना को आपको क्या कहते हैं? आपके यहाँ चार ऑप्शंस दिए गए हैं और इसका जो राइट आंसर है वह है आपका इनपुट। किसी बाहरी स्रोत से, जैसे कंप्यूटर में आया दोस्तों, वो हम लोग बाहरी कोई सूचना कंप्यूटर में फीड किए, ये आपका इनपुट हो गया। और यहाँ से यदि जाता है तो इसको हम लोग आउटपुट बोलते हैं। यहाँ से यदि हम लोगों को आउटपुट मिलता है। इसके बाद है अगला क्वेश्चन कि कंप्यूटर में जो आपका अधिकांश प्रोसेसिंग होते हैं वो आपका कहाँ पे होता है? तो वह है आपका सीपीयू में, जो आपका कंप्यूटर का दिमाग कहलाता है सीपीयू, यानी सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, यही कंप्यूटर का दिमाग कहलाता है और इसी में अधिकांश प्रोसेसिंग होते हैं। इसके बाद है अगला आपका, जब आपका यहाँ पर है आपका जब कंप्यूटर इनपुट और आउटपुट की बात होती है तब इनपुट का संदर्भ इसमें क्या आपके यहाँ कथन दिए गए हैं, और यहाँ पर आपका मैंने काफ़ी कथन दिया हुआ है, आप देख लीजिए। और इसका जो राइट आंसर है वह है आपका ई, उपयुक्त सी और डी दोनों। आपका जो सी भी आंसर है दोनों डाटा या जानकारी जिसे कंप्यूटर में इंटर किया जाता है और डाटा का प्रेषण जिसे कंप्यूटर में इनपुट किया जाता है उसे हम लोग कहते हैं इनपुट आउटपुट की बात होती है इनपुट के संदर्भ में। इसके बाद है आपका अगला है, इनमें से कौन सा डिवाइस आउटपुट डिवाइस है दोस्तों? तो आपके जो देखिए यहाँ पर ऑप्शन देखिए दोस्तों, और इसका जो आउटपुट डिवाइस है वो आपका है मॉनिटर। पेन ड्राइव जो है वो आपका इनपुट डिवाइस है। स्कैनर हम लोग स्कैन करते हैं, डॉक्यूमेंट अपलोड करते हैं, यानी इनपुट डिवाइस है। मॉनिटर हम लोग को डिस्प्ले देता है जो कि आपका आउटपुट डिवाइस है। इसके बाद है इनमें से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? तो दोस्तों आपका यूनिक्स आपका जो है ये आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है। मैकिंटोश का जो स्मॉल नाम है, शॉर्ट नेम है, उसको बोलते हैं मैक, ये भी आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है। विंडोज़ के बारे में आप लोग तो पता ही होगा। और मोजिला जो है दोस्तों ये आपका एक सर्च इंजन है, मोजिला फायरफॉक्स ब्राउज़र है, आप लोगों को शायद पता ही होगा।
इसके बाद है अगला है, इनमें से कौन सी मेमोरी सुपरफास्ट मेमोरी कहलाता है? तो दोस्तों सुपरफास्ट मेमोरी के रूप में आपका कैशे मेमोरी जो होता है वह सुपरफास्ट मेमोरी होता है। कैशे से भी हाई स्पीड मेमोरी होता है आपका, जिसको बोलते हैं रजिस्टर, रजिस्टर मेमोरी, वह काफ़ी सुपरफास्ट होता है कैशे से भी। दोस्तों ये क्वेश्चन आपका राजस्व कर्मचारी में आ चुका है दोस्तों। इसके बाद है आपका कंप्यूटर की खुद की क्षमता यानी जो आईक्यू लेवल होता है वो क्या होता है? तो कंप्यूटर की जो आईक्यू लेवल यानी खुद की जो क्षमता होती है वो आपका जीरो होती है। वो अपने से खुद से कुछ भी काम नहीं कर सकता। वो हम लोग इनपुट देते हैं तब वो प्रोसेस करके हम लोग आउटपुट देता है। बिना इनपुट के वो आउटपुट अपने से कुछ भी नहीं कर सकता। हम लोग जो इन, जो उसको इन्फॉर्मेशन देते हैं उसी के एनालाइज करके वो बताता है। मतलब एक इंसान के बगैर जो आपका कंप्यूटर का जो आईक्यू होता है वो अपना खुद का जीरो होता है। इसके बाद आपका निम्नलिखित में से कौन सा सीपीयू का भाग है? आपका देखिए निम्नलिखित में से कौन सा सीपीयू का भाग है? तो देखिए इसमें जो सीपीयू का जो दोस्तों भाग है वह है आपका D A L U. A L U जो है आपका, इसका पूरा नाम है arithmetic logic unit, A L U, arithmetic logic unit बोलते हैं इसको, पूरा नाम है इसका। अभी मैंने कुछ देर पहले ही क्वेश्चन नंबर वन में बताया था। तो ये सीपीयू का भाग होता है। आपका कीबोर्ड तो पता है दोस्तों, ये इनपुट डिवाइस है। प्रिंटर आपका जो है, हम लोग यहाँ से प्रिंटर यानी प्रिंट निकालते हैं, यानी ये आउटपुट डिवाइस है। इसके बाद है अगला, कंप्यूटर में डेटा आप किसे कहा जाता है? तो आपके यहाँ जो इसका राइट आंसर है वह है आपका सी, चिन्ह और संख्यात्मक सूचना जो होता है वह आपका कंप्यूटर डेटा कहा जाता है। इसके बाद है निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर का बुनियादी कार्य नहीं है? तो कंप्यूटर का जो बुनियादी कार्य नहीं है वह है आपका टेक्स्ट को स्कैन करना। टेक्स्ट को स्कैन नहीं करता है आपका कंप्यूटर। इसके बाद ग्राफिक्स इमेज को आपका कंप्यूटर में प्रविष्ट किया जाता है किसके थ्रू? ग्राफिक्स इमेज को कंप्यूटर जो इसमें किया जाता है स्कैन, स्कैनर के द्वारा हम लोग फोटो या डॉक्यूमेंट वगैरह स्कैन करते हैं और फिर हमें कंप्यूटर के सीपीयू के हार्ड डिस्क में वो जाता है। तो हम लोग वहाँ से आपका ग्राफिक्स इमेज प्रविष्ट कर रहे हैं। इसके बाद है आपका इनमें से कौन सी ग्रहण युक्ति सबसे अधिक आंकड़े को संग्रहित कर सकती है? तो दोस्तों डीवीडी जो होती है इस ऑप्शन में से सबसे हाई अधिकतम आंकड़े को संग्रहित कर सकते हैं, क्योंकि डीवी में साढ़े चार आपका जीबी गीगाबाइट से लेके आपका साढ़े आठ गीगाबाइट तक की क्षमता होती है। सीडी में कम से कम आपका सात सौ से सात सौ एम बी से आठ सौ एम बी के बीच होता है। फ्लॉपी में अरब दो से ढाई एम बी के बीच होता है।
और दोस्तों डीवीडी से भी ज़्यादा अधिक डाटा ग्रहण कर सकता है, उसको बोलते हैं आपका ब्लू रे डिस्क बोलते हैं उसको। उसमें एक सौ पच्चीस जी बी के आसपास की क्षमता होती है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका एफटीपी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो एफटीपी का फुल फॉर्म होता है फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल, इसका राइट आंसर है। इसके बाद है निम्नलिखित कंप्यूटर स्क्रीन पर आपको नीचे लंबा सा एक बार दिखाई देता है, वह क्या कहलाता है? तो दोस्तों देखिए, ये मान लीजिए कंप्यूटर का डिस्प्ले है, यहाँ पर आपका एक जो ब्लू कलर का बार दिखाई देता है आपका, तो उस बार को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों उस बार को हम लोग टास्क बार बोलते हैं। ये जो बार ब्लू कलर का दिखाई देता है इसको टास्क बार बोलते हैं हम लोग नीचे। इसके बाद है आपका विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम में बटन जो होता है F5, यह क्या कार्य करता है? तो F5 जो होता है कीबोर्ड में दोस्तों, वह काम करता है आपको रिफ्रेश करना। जब हम लोग पीसी को स्टार्ट करते हैं तो उसके बाद उसको रिफ्रेश जो करते हैं, राइट माउस का बटन दबाने के बाद इसमें F5 दबाते हैं, रिफ्रेश होता है, जिससे हमारा मेमोरी जो होता है वो फ्री होता है। तो F5 जो होता है वह रिफ्रेश करने के लिए काम आता है। इसके बाद है निम्नलिखित कंप्यूटर में वैक्यूम ट्यूब का इस्तेमाल किया जाता था। तो दोस्तों वैक्यूम ट्यूब का जो इस्तेमाल किया जाता था वो आपका पहला जो फर्स्ट जनरेशन का यानी प्रथम पीढ़ी का जो कंप्यूटर था उसमें वैक्यूम ट्यूब का आपका इस्तेमाल किया जाता था। दोस्तों पूछ लिया जाता है, ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, ये काफ़ी बार आ चुका है एग्जाम में। वैक्यूम ट्यूब को आप लोग निर्वात ट्यूब भी बोलते हैं, आप याद रखिएगा। इसके बाद है निम्नलिखित कंप्यूटर में ट्रांजिस्टर का उपयोग किया जाने लगा, मतलब कौन सी पीढ़ी में कि कौन सी पीढ़ी का जो कंप्यूटर है उसमें ट्रांजिस्टर का उपयोग किया जाने लगा। तो ट्रांजिस्टर जो है आपका वह द्वितीय पीढ़ी के जो कंप्यूटर है उसमें ट्रांजिस्टर का उपयोग किया जाने लगा। इसके बाद है निम्नलिखित में कंप्यूटर इंटीग्रेटेड चिप आपका उपयोग किया जाने लगा, वो कौन सी पीढ़ी थी? मतलब इंटीग्रेटेड जो चिप यानी आईसी चिप जो है उसका इस्तेमाल जो किया जाने लगा वह कौन सी पीढ़ी का कंप्यूटर था? तो वह था दोस्तों आपका तृतीय पीढ़ी का। अब प्रथम पीढ़ी में वैक्यूम ट्यूब यूज़ होने लगा, दूसरा पीढ़ी में आपका यूज़ होने लगा, क्या यूज़ होने लगा दोस्तों आपका ट्रांजिस्टर, और फिर तीसरा में आपका यूज़ होने लगा इंटीग्रेटेड चिप। इसके बाद है इंटरनेट आपका ईमेल और डब्ल्यू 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 का फुल फॉर्म होता है वर्ल्ड वाइड वेब, याद रखिएगा, पूछ लिया जाता है कभी कभार, वर्ल्ड वाइड वेब होता है इसका फुल फॉर्म। तो इंटरनेट, ईमेल, डब्ल्यू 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 का विकास किया गया किस पीढ़ी में? तो यह किया गया आपका पांचवी पीढ़ी में, फिफ्थ जनरेशन में दोस्तों।
इसके बाद है आपका हाइब्रिड कंप्यूटर। हाइब्रिड कंप्यूटर किसे कहा जाता है? तो हाइब्रिड हाइब्रिड कंप्यूटर जो होता है वो आपका एक डिजिटल कंप्यूटर और एक एनालॉग कंप्यूटर, दोनों को हम लोग यदि मिक्स कर देंगे उसके बाद जो कंप्यूटर हम लोग के पास होगा उसको हम लोग हाइब्रिड कंप्यूटर बोलेंगे। तो इसका राइट आंसर है सी, ए बी तथा दोनों के कॉम्बिनेशन को। इसके बाद है प्रथम गणना यंत्र कौन सा है, यानी पहला जो हम लोग जो इसे हम लोग गणना करते थे, कैलकुलेट करते थे, वह कौन सा यंत्र था? तो वह था दोस्तों आपका सी, अबेकस था। अबेकस जो था वह प्रथम गणना यंत्र है। इसके बाद है निम्नलिखित में आपका में से कंप्यूटर का पिता यानी फादर्स ऑफ कंप्यूटर किसे कहा जाता है, इसके बारे में आप लोगों को पता ही होगा। इसका राइट आंसर है आपका चार्ल्स बेबेज। चार्ल्स बेबेज को फादर ऑफ कंप्यूटर या कंप्यूटर का पितामह कहा जाता है। इसके बाद है आपका प्रथम गणना संयंत्र एबेस्कस किस देश में हुआ? तो एबेस्कस का जो आपका प्रथम गणना, मैंने अभी कुछ देर पहले बताया कि प्रथम गणना जो यंत्र था इस उसका नाम था एबेस्कस, और एबेस्कस का जो आविष्कार हुआ है आपका चीन में किया गया है। इसके बाद है अगला आपका चुंबकीय डिस्क पर किस पदार्थ की पर, मतलब परत होती है? तो चुंबकीय जो डिस्क होती है जो आपका हार्ड डिस्क के अंदर लगा हुआ रहता है, एक मैग्नेटिक डिस्क होता है, जो आप हार्ड डिस्क यदि जो एक्सटर्नल या इंटरनल हार्ड डिस्क होता है हम लोग कंप्यूटर में जो लगा हुआ रहता है जिसमें स्टोरेज किया जाता है सेकेंडरी स्टोरेज के रूप में, तो उसके अंदर एक आपका मैग्नेटिक डिस्क लगा रहता है। जब हम लोग इसको पुट इन मतलब उसमें जब प्लग करते हैं तो वो डिस्क वहाँ पर रोटेट करता है डाटा कॉपी वगैरह करने के लिए। तो उसके डिस्क जो होता है उसके ऊपर एक पदार्थ का परत रहता है, तो वह आपका जो परत रहता है वह आयरन ऑक्साइड में। ये दोस्तों काफ़ी बार पूछ चुका है, ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों, याद रखिएगा। आयरन ऑक्साइड इसका राइट आंसर है। अगला है आपका integrated circuit chip. Integrated circuit chip यानी आईसी पर किसकी परत होती है? तो दोस्तों आईसी पर जो परत होती है वो होती है सिलिकॉन की। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। इसमें सिलिकॉन की होती है और आपकी जो सिलिकॉन जो मतलब आईसी का जो प्रोडक्शन होता है वो सबसे ज़्यादा इंडिया में बेंगलोर में होता है दोस्तों, याद रखिएगा बेंगलोर में। इसको इसके बाद है आपका अगला है प्रथम अंकीय कंप्यूटर के ब्लूप्रिंट के विकास में सर्वाधिक योगदान किसका है? तो ध्यान रखिएगा ब्लूप्रिंट के विकास के विकास जो हुआ है उसमें कंप्यूटर का जो ब्लूप्रिंट हुआ है मतलब स्केच हुआ है, बनाया गया था कंप्यूटर का, उसमें सबसे ज़्यादा योगदान किसका है? आपके यहाँ चार ऑप्शन है और इसका जो राइट आंसर है वह है आपका D von Neumann. Von Neumann का सर्वाधिक अधिक योगदान है दोस्तों।
तो दोस्तों वीडियो यहीं पर आपका एंड हो रहा है। आप यह वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ हमें ज़रूर बताइए। और दोस्तों प्लीज़ आप लाइक करना दोस्तों ना भूलें एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। और हिंदी का भी वीडियो अपलोड किया जा रहा है दोस्तों, आप हमारे जाके चैनल के प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो हमारे वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।